हेलो दोस्तो नमस्ते में आप मानोप्रायर और इस फीडियो के अंदर आम में बतने वाला हूँ दोस्तो जो MIUI 10 का नया आप्रेट आया है दोस्तो अपने पोको F1 Redmi Y2 और Redmi Note 7, Redmi Note 7 Pro के अंदर दोस्तो उसके साथ जो MIUI के कामेरा अप्लिकेशन है दोस्तो इसके अंदर आपको उपर आपको यहापर मिल जाता है Google Lens का सपोर्ट जैसके आप देख पर दोस्तो यह दोस्तो MIUI 10 का नया आप्रेट के साथ आया है मैं यहाँ से आपको आप्रेट का वर्सन दिखायेता हूँ सरीष करना चलते है आप आप करना चलते है अचके अब देख पर हो दोस्तो यह मेरा पोको एफ़ान है जो MIUI 10.2.3.0 का अप्रेट के साथ आपको Google Lens का सपोर्ट मिलता है MIUI की कैमेरा अप्लिकेशन के ऊपर दोस्तों आपको बाद हूँ जो MIUI का बीटा अप्लिकेशन है दोस्तों MIUI का बीटा रॉम है उसके अंदर Google Lens का सपोर्ट बहुत पहले आ गया था पर फाइनली दोस्तों इस्टेवल वर्सन के अंदर M.U.A का स्टेवल रॉम के अंदर Google Lens का फिचर M.U.A कैमेरा अप्लिकेशन के अंदर ही दे दिया गया है आपको बाद हूँ जो Google Lens है दोस्तों इस 2017 Google I.O के अंदर इंट्रिटूस किया गया था बात में दोस्तों फाइनली 2019 के अंदर मार्च के अंदर Xiaomi device के अंदर Google Lens का सपोट आया है पर अभी दोस्तों स्रिफ तीनी device के अंदर Google Lens का सपोट आया है Google Stable version के अंदर नामबर वान पोको एफ़न नमबर टू, Redmi Note 7, Redmi Note 7 Pro, नमबर 3, Redmi Y2 बाकि दोस्तों कोई भी device के अंदर Google Lens का सपोट, MIUI, Google Stable ROM के अंदर नहीं आया है अगर आपके device के उपर root access है तो दोस्तों आप Google Lens को एनेवल कर पाऊगे पर without root access श्रिफ तीनी device के अंदर Google Lens का सपोट दिया गया है यहाँ पर मैं बात करूँगा दोस्तों Google Lens का काम क्या है simply दोस्तों हम यहाँ से अगर आप Google Lens को access करना चाते हो तो दोस्तों आपका पास जो MIUI का camera application है उसे on करो on करने के बाद उपर आपको three dot मिलता है यहाँ पर इसमें टैप कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको Google Lens मिल जाएगा यहाँ पर इसके बाद Google Lens में टैप कीजिए उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बता रहा है आप यहाँ पर skin text कर सकतो shop meter smarter कर सकतो discover new place कर सकतो मतलब अगर आप कोई भी text को scan करना चाते हो यहाँ से कर सकतो Google Lens के साथ कोई भी चीज अगर आपको पसना आ जाती है जैसे के फोन अगर आपको पसना आ जाए तो अगर आप इसको scan करते हो तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाएगा अगर आप चाहो तो यहाँ से खड़ी सकतो हो उसके से दोस्तों नया नया प्लेश को आप गुगल लेंस के दूह यहाँ पर डिसकोभर करपा हो ا Shall यहाँपर आपको मिल जाएगा सिंपनी दोस्तों आपको Google Lens के अंदर यहाँ आपर स्टार्ट में क्लिक करने के बाद गे साट में क्लिक काने के बाद दोस्तों आपके बास जो भी जीमेन आगाउंट है उससे आपको यहां पर साइनिंग करना होगा सुमें जल्दी साइनिंग कर लेता हूँ दोस्तों साइनिंग करने के बाद कुछ इस तरह से आएगा मैं पहले फिर से करता हूँ यहां पर कैमेरा क कर सकते हो दोस्तों तो यहां से कुछ इस्तर से काम करता है ठीक है यह दोस्तों आटोमेटिकली पिक अप कर दिया ठीक है यहां पर लिखा है पॉइंट दा कामेरा टो होल्ड स्टेडी फिर से हम ओपन करते हैं गुवल लेंस को यहां पर आप चाहो तो टेक्स को कभी कर सकतो सार्च कर सकतो सिमलर प्रड़ाट को को भी प्लांड और अनिमेल को अडिन्टिफाइड कर सकतो ना बुक्स और मीडिया को यहां पर डिस्कुबर कर सकतो को इस qr code को स्कैन कर सकतो बेसीकली कोई चीज जो भी आपके कैमेला देखता है दोस्तो हो यह आ पर यूटूब और गुगल के उपर सार्च होगा सार्च हो कि आपको यहां पर गुगल लेंस के अंदर सार्च सिस्टिक के अंदर दिखा तो कुछ इस तर से उस तो Google Lens काम करता है तो अगर आपके डिवेस को पर एपडेट अभी भी नहीं आया है तो कुछ दिन वेट कर लो आपके डिवेस को पर Google Lens का support शायद आने वाला है बाकी Xiaomi का कोई भरसा नहीं शायद आपडेट दे दे ना दे शामी को पर डिवेन करता है अगर आपको ये वीडियो बसना है जरू से इस वीडियो को लाइक करना इससर के और भी इंडेस्टिन टेक वीडियो को देखने के लिए हमने जाने को सब्सक्राइब करके गंटी भी लाइगन को जरू सुदा भाईए थानकि फर आजए वीडियो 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 को लिए हैं जरू सब्सक्राइब करते हैं